गुजरात के अंदर गुजरात के अंदर एक भुरुच सहर है भुरुच डिष्टिक और भुरुच डिष्टिक से बारा किलोमेटर लगवग एक मंगलेश्वर गाउं है और वहां पर ये नर्बदा नदी एक टापू बना जेती है जमीन का एक आठसो नौसो एकड़ का जो अक्सेतर है उसके चारों तरफ से यानि दोनों तरफ से जाके आगे मिल जाती है उसको अपने गेरे में डाल रख्या उसको टापू बोलते हैं तो उसके अंदर एक उसके अंदर तीस चारिस गरों का गाउं था पहले छोटे छोटे जुपडियां होया करती थी और जलका असरा लेकर ही वह वहां रहा करते थे तो उसके अंदर उस टापू में अर्थात आठसो नो सो एकट जगह थी वहां पर तीस चारिस गरों का एक गाउं था और उसमें जीवा दत्ता नाम के दो ब्राह्मन भाही रहा करते थे और भी ब्राह्मन प्रिवार थे उसमें अब वो जीवा और तत्वा उसको दत्ता भी बोल देते हैं तैको डै भी बोल देते हैं तो हम संत लेंगवेज में जीवा और दत्ता बोलते हैं वो बहुत प्रमात्मा के चाहने वाले थे प्रमात्मा की चाहा के अंदर वो इतने मगन थे कि जगह जगह जाते थे संतों के सत्संग शुन्या करते थे अब जहां भी वो जाते थे तो ये बताया जाता था कि गुरू बिनमोकस नहीं हो सकता और फिर ये भी कहते थे कि पूरा गुरू हो क्योंकि प्रमेश्वर कबीर जी से बहबित हो करके वो सभी संत्समंडलेश्वर ब्राहमन रिशी ये सब्द भी कहने लगे थे कि अब गुरू पूरा हो पूरे बिनाबाद बने कोई नहीं और अपने आपको फिर पूरा सिद्ध करने के लिए बहुत शेधारन दिया करते थे तो जीवा दत्ता जी दोनों भाई प्रमात्मा के प्राप्ति के लिए मौक्ष कराने के उज़ेस्टे से संतों के पास जाते उनके विचार सुनते और सभी ये सब्द बोलते यही वचन कहते कि गुरू बिन मौक्ष नहीं और गुरू पूरा हो तब उन दोनों भाईयों ने सुच्चा भी जहां जहां भी जाते हैं जिश्वी रिसी महरिसी के संत के मनलेश्वर के गुरू के ब्राह्मन के वचन सुनते हैं आमने तो वो सारे अच्छे लगए हैं यानि परतेक संत ग्यान देता है बगवान की चर्चा करता है हमें तो सभी अच्छे लगते हैं लेकिन ये पैचान हम कैसे करें कि इनमें पूरा कौन सा है सभी अपने आपको पूरा बताते हैं इनकी वे ओफ वर्सी भिन-भिन है इनके ग्यान में भी अंत्र है तो ये कैसे निर्ने करें कि गुरू पूरा है तो उन्होंने सवचावी देखो मनोस जीवन में बार बार मिला को नि क्योंकि ग्यान जो सत्संग सुनाय जाता है जहां भी कोई सुनाता है तो यही कहते हैं भर मानोस जनम बार बार प्राप्त नहीं होता 84,00,000,000,000,000,000' के अंदर धखे खा कर दुक उठा करके एक बमानुसरीं पराफ्ट होता है और मानुसरीं पराफ्ट करके प्रमात्मा की भक्ती नहीं की तो जीवन विर्थ हो जाता है तो पुन्यात्मा जो होती है कि यह छोटी सी बाती ही बहुत ज़्यादा चुब जाती है वो बैवीत हो जाते है बगवन क्या होगा यजि अब के मुक्स नहीं हुआ तो ना जाने कितनी बार कुछ तेगदे सुवर की योनियां पराप्त करनी पुड़ेंगी इस दिर्श्टी कौन से इस मानोजीवन को सफल करने के उज़ेसे जीवा और दत्ता ने अपने आप सोचा कि है बगवन हमें पूरा गुरू मिलाओ हम पूरे गुरू को समझ नहीं पा रहे हैं कैसे पैचान करें तो उन्होंने आप एक डिसीजन ले लिया एक वट वर्क्स की यानि बढ़ की एक सुकी लकड़ी वा निच्च पड़ी थी तूटी होई काफी जनों से उसको उठाके अपने आंगण में जैसे पौदा लगाया करें जो बनाके गंड़ा हाँ खोज के और उसमें लगा दीवा गाड़ दी वो सुक का खूंड और फिर उन्हेंने के विचार किया कि इस सुक के खूंड में इस सुक की डारी में हम मंडलेशवर संतों के चर्ण दोक है और चर्णामर्द डालांगे यदि चर्णामर्द डालने से या सुक्षी टैनी हरी होगी हम उसको पूरा गुरू मान लेगे वैसे पुन्यात्माओं ये कोई तरीका नहीं था पूरे गुरू की पहचान का पर वो बोड़े बाले थे सर्दागणी थी बगवान में और पूर प्रमात्माओं और पूरे गुरू के लिए वो तड़ रहे थे तो प्रमात्माओं अपने ऐसी आत्माओं के लिए कोई ना कोई तरीका बनाता है उन्होंने क्या किया किसी भी मंडलेश्वर के पास जाते और उनसे उपदेश की प्रार्थना करते उनके चर्ण धोके और अपने पात्र में डाल लाते अब चर्णा मरत तो कोई भी जे जेता है गुरू संथ आके उसमें डालते हैं कि एक को अपने घर पर भी बुला जेते कोई आसपास जा रहा होता वहां पहले उनके चर्ण दोते आहर कराते और उस लकड़ी में पानी डालते कुछ ने हुआ ऐसे कई वरस बीत गे अब उन दोनों भाईयों ने प्रातना की रोकर एक प्रमात्मा है मालिक पूरा गुरू कोई है नहीं क्योंकि हमारी टैनी हरी हुई नहीं इनके चर्णामरत से और पूरे गुरू के बिना ये मानुस जीवन विर्थ हो जाओगा ये परवेश्वर या तो पूरा गुरू मिले और नहीं तो हम अपने दास के इस सरीरों को हम दोनों भाईयों के सरीर को मनुस जीवन को खतम कर दो इसको खतम कर दो प्रमात्मा और उस में सेस जनम देना हमारा युमरुस जीवन का जिस में परच्वी पर कोई पूर्ण संत आया हुआ हो वरतमान में परच्वी पर कोई भी पूर्ण संत नहीं है इतना कहकर के गंटों रोए गंटों रोए अब पूर्ण आत्माओं जब आपको तडफ होगी वगवान के पाने की फिर आप जी का यही हाल होगा परमात्मा पाने के लिए राजाओं नहीं राज त्याग दिया और स्रीद का कोई धान नहीं दिया कठिन से कठिन तप किये तो उसी सती थी यह सती थी उन्हीं पुन्यात्माओं की होती है जो पूर्ण जनर से भी पगती करते हुए आ रहे हैं कहते हैं संतों से ती सादा से ती मसक्री और चोरा नाल खुसाल यह तो मल अखाड़ा जीते हैं युगन युगन के माल यह जो निकमी आत्मा हैं वो संतों के साथ बदमासी करते हैं मजा करते हैं उनको तंग करते हैं और उन चोरा नाल खुसाल जो नकली संत हैं बकवाज करते हैं उन तरह जीरें उनके साथ प्रसंड रहते हैं और कहते हैं मल अखाड़ा जीते हैं युगन युगन के माल माल में रैसलर पहलवान पहलवान वही होता है जो पहले एक्सरसाइज करता है प्रैक्टिस कर रहा होता है तो आप कई जन्मों से ये रिहर्सल करते आ रहे हो आप कई जन्मों से भगवान के अखाड़े के माल हो पहलवान हो तो ऐसे ही वो जीवा और दत्ता भी वो योगन-योगन के माल थे उन्हीं में ये प्रेरिना होती है प्रमात्मा के पाने की जैसे मीराबाई योगन-योगन की माल थी ना समाज देखा के अलभगवान देखा चाह कुछ भी हो मारो चे छोड़ो तो ये माल होते ये पहलवान थे मालिक के पाड़े के और सफल हुए ऐसे ही जीवा दता वो युगन-युगन के युगा-युगा से वो पहलवान यानि भगती करते वे आ रहे थे और उस भगती ने फिर अंगडाई ली पिछली पुन्यने और बहुत तरफते छे बहने तक लगबग फिर रोते रहे ये भगवान या तो ये स्रीज छुट जा या कोई संत मिलाओ मालिक एक दिन क्या हुआ परमेश्वर कहते हैं सोचल सीदर मैं करूँ अपने जन के काज गोता मारू स्रुग में जा पैठो पाताल कहे कबीर ढूंडता फिरू अपने हीरे मानिक लाल लाल मैं को ढूंडने के लिए मालिक वह पहुँच गे दोपैर केसे में उनकी उस जोफडियों में जीवा बाहर आया जीवा ने देखा के एक संत आ रहा है उसने अपने भाई से जाकर कहा के भाई एक संत आ रहा है आपकी आग्या हो तो उसे बुला लाओं अब दत्ता ने कहा के भाई आपने देख लिया मंडले स्वरों को भी देख लिया हमने इन के पास कुछ नहीं है और क्यों जख हमने आक रहे और कई दिन रोना पड़ेगा कुछ ना पावे इनके पास अब वो क्या देखा कि वो प्रमात्मा उनके गली के उनके गर के आगे से आगे कुछ लेगे जैसे किसी का घर पूछ रहे हो ढूंड रहे हो बार बार जीवा के कहने से दत्ता बहर गया जीवा बड़ा भाहि था दत्ता का दत्ता ने बार बार कहा जीवा आप आपकी आग्या हो तो मेरा इसा दल कर रहे है इस संतन बुलाए लहूंए अब जीवान कावे कोई बात ने अब तेरी इच्छा है तो लेया मैं क्यों मना करू तुझे देख ले वो वापिस गए तो परमात्मा फिर वापिस आ रहे हैं उनके घर की तरफ वापिस जैसे गाउं से बाहर जाने वाले हो तो दत्ता ने जाके चर्ण पकड़ दिये और कहा परवर्दिगार ये दास की जोफड़ी है एक बार दर्शन दो फवीतर करो दास की कुटिया को परमात्मा बोले चल भाई आगे अंदर जैसा भी घर पर व्यस्ता थी कोई बैठना मुट डादे दिया कोई चुटा सा सटूल और जीवा ने कहा दता जा कोई तसला ला उठाके थाली ला थाली प्रांत ला चर्ण दोएंगे महराज आए भगवान आए यानि संत आए है संतों परमात्मा का रूप होता है उनका ट्रेनिंग धीवा जटेल लीगी चर्ण दोएंगे पानी से और जीवा ने कहा दता संतों के चर्णा मरत को कहीं ऐसे वैसे ने डालना चाहिए वहां पौदे में डाल दी ए उसमें पौदे में है खाक अच्छा जी अव दता ने जाकर वो जोंही पानी डाला उस तसले से परांथ से ज़य साइब जिसमा पातर में डाल रहा था और पानी डालते डालते ही कोपल फूट ही उस बटबर्क्स की टेनी के बोलो सत्गुर्देव कीजे अब दत्ता ने आवाज लगाई जीवा दोड़के आना जीवा जल्दिया अजीवा गया अग्या की देख बगवान आगे आज इसकी चाहत ही वो मिल गया हमारे को अब देखे थोड़ी देर में पूरी कॉपल फूट गी हुए इतने लंबे लंबे पत्ते होगे सूप कीटे नहीं गए अब दोनों ने एक एक पैर पकड़ लिया एक एक पैर पकड़ लिया रोवां बुरी तरह ने मुग की तरफ देखें बगवान आप कहां छुपे थे ले प्रमात्मा आप कहां छुपे थे हमने तो सोच लिया था कि ये जीवन बरबाद होगा और यही प्रात्रा करते थे बगवनिया तो सजीवन हमारा अंत करते इस मन उस जीवन का फिर देदेना जीवन फिर जनम देना मालक जब कोई प्रण संत यहां आए होँ आपने सोच लिया था इक परछ्वी पर कोई संत नहीं रहा प्रमात्मा ने कहा कभीर जी ने कि भाई बच्चा अगर प्रच्वी पर संत ना होगा इसमें आग लग जागी यहां रह नहीं सकता प्राणी यह तो संत यहां मैं रखता हूँ एक आद अपना भगत प्यारी आत्मा यह स्वेम आता हूँ जिससे प्रच्वी पर बैलेंस बना रहता है और बेटा जब प्रच्वी पर संत नहीं होगा तो इसमें आग लग जागी पूरी प्रच्वी कटका मरजाब पसमें इतना बुरा हाल हो जाएगा तब उन्होंने कहा कि ही प्रमात्मा हमने तो आपकी बहुत इंतजार करी आप नहीं आते तो हम साइब मिनने और ज़्यादा जीवित रहते क्योंकि सूप का काटा हो गए थे और उनका बुरा हाल था अब दुन्होंने उपदेश लिया सबसे न्यारा ग्यान और सबसे न्यारा वगवान उस ग्यान से प्रमात्मा आते रहे उनको ग्यान सुनाते रहे आते रहे ग्यान सुनाते रहे कुछ जनों में वो ग्यान से प्रिपक होगे वो उस ग्यान को फिर सुनाने लगे अपने ब्रामन वरग में अब ब्रामन वरग तर रामर कर संतु परमान में को नहीं शिफ जी तो ज्यादा किसे की सुने नहीं बहरो भूत की भी पूजा करवा है अब उन्होंने पूछा भी तुमने गुरू कौन बना लिया जाएसान न श्टिक तो अगर मभेशनुमा रिस से भी अलग कोई बगवान बताता है तो उन्होंने बताया कि बनारस में कासी में हमारे यानि परमात्मा ही आए हुए हूँए वो पूर्न ब्रम हैं पूर्न परमात्मा है कबीर जी प्रमात्मा आएंगे तुम्हें मिलवाएंगे तो प्रमेश्वर फिर आगे अपने बगतों को संभालने के लिए जीवा दत्ता ने गाउं वालों से कहा कि आजाओ आज बगवान आए अब ग्यान तो सुना नहीं सुरू से पूछने लगे तु कौन है तेरी जाती क्या है वो ब्रहम्ण लोग बोले तुने हमारे भाईयों को हमारे धर्म के लोगों को बिस गाइड कर दिया है तु मुस्लमान है या क्या है प्रमात्मा ने कहा जात ना पूछो संत की पूछ लीजिये ग्याने मोल करो तलवार का पड़ी रहन दो म्यान लेकिन नहीं माने फरमातमा ने कहा भी मैं जुलाहा जुलाहा हूँ और कबीर मेरा नाम है और कासी मैं रहता हूँ वैसे मेरा मूल ठिकाना सत्लोक है अब सत्लोकों न शुनानी कदे वो सत्लोक न समझे के कहने लेगे अच्छा धानक है तू धानक है कहाँ पक्का धानक हूँ भाई सारी सिष्टी के रचन बनाने वाला भी मैं ही धानक हूँ और कप्डे बुनने वाला यहाँ पर भी मैं धानक हूँ सब उठकर चले गए फिर उनका एक मीटिंग होई पंचायत होई कहने लगे वह जीवा धत्ता को जाती से डाल दो यह तो धानक का चला बनिया इसने तो हमारे जाती का नास कर दिया एक सुदर का चला बनिया हम कहां मूँ दिखाएंगे उनने कर दिया फैसला सुना दिया फुरमान कि जीवा और धत्ता का अपसमें भाही चारा बंद उका पानी बंद और कोई नहीं बात करें इनके सद्जगे चिठी लिखके भी अब दोनों बहुत दुखी होगे लेकिन ग्यान ऐसा है प्रमात्मा का सारा संसार रुष्ट हो जावे यह मारग नहीं छूट सकता फिर वो माल थे मेरावाई की तरह युगन-युगन के माल थे पहलवान थे और माल वही होगदों सब नढ़ा दे तो उनको कोई चन्त नों तो ही कोई युगन को होता गया गलत फिर कोई बात का प्रमात्मा से हमने वो मिल गया फिर क्या हुआ कि जीवा के लड़का था अर्दत्ता के लड़की दोनों व्योहा योग हुए अब कोई बरामना आथ टेकन दे नहीं मुझे बालका था बया क्यों कर करें प्रमात्मा आए चन्ताव्यक्त की कि प्रपू ऐसे ऐसे समश्या आगी हमारे सामने वसे था आपके दास मर्पित हैं आपके बच्चे भी ग्यान को समढ़ चुके हैं ऐसी तो कोई बात ही नहीं है हमारे बिनाब्याई रह जाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं हमना है आपके ग्यान से में प्राप ग्यान हो गया पता लग गया कि एक लग पूट सवा लग ना थी उस रावनकाज दीवान वा थी इस वन्स चलाक है देख लिस एक लावनकाज को दीवा लावन या भी कोई ना वन्स शेष रहा नहीं यह तो सब ने जाना है लेकिन इन लोगों ने हमारे साथ बुरा कर दिया इन ब्राह्मनों ने हमारी उक्ता पानी बंद भाई चारे से अमल कर दिये हमारे बच्छों के रिष्टे भी ये नहीं लेते ना करते परमात्मा बोले तुम एक काम करो जगे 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 जा के कहे लो भाई या तो मारे बच्छों का बढ़ और ओढ़ेजो और नहीं होने देते हो तो हम इन दोनों बच्छों की साज़ी करेंगे आपस में जीवा का लड़का दबता की लड़की इन दोनों का व्याप पस में करें गया हूर की करें अब उन्होंने ऐसा ही एक प्रोगंडा फैला दिया अब ब्रामना की फेर पंचायत हो एक भाईयू जमानास हो गया बाण भाई का व्याप होगा कि तमू दिखावांगे उनकी पंचायत होगी कहने लगा के विचार किया कि भाईयू लड़का लड़की का के दोस है गलती तो उन दोनों ने कुम्या की हैं तो हम ये तो अलाउड कर जो भाईयू लड़की का लड़का की ब्याँ अन्य स्थान पर हो सकता है तो उन्होंने कहा कि ऐसे नहीं भाई फिर तो कोई ब्यान आ कर रहा उनका है तो अन्यों करो लड़के और लड़की ने गोद ले लो और फिर हम ब्याँ करेंगे तो वह आए सारे कठे हो गया कि खबरदार दे तुमने आपस मैं साथ दीन भरष्ट किया तो है और ये लड़के लड़की तो हमारे हैं ये लड़का लड़की हमें दो हम इनको गोद लेते हैं हम साथी करेंगे इनकी कित्ता करें डंग से तुमने इससे कोई ले ना जेना नहीं वह बोले ठीक से ले जाओ थरे लड़का लड़की ने वास समय से भी अलकर दी, ब्या अली भी परमातुमाने, उनना आप पर ब्या करया, दोनों बच्चों का वास शरदर्द भी अटाय दिया, ब्या का खर्चा भी ना होया, तो फिर थोड़े दिना वसी दे ओगे, ग्यान समझ मान लागया, जिरे जिरे क्योंकि वो बच्चे जह मैं तक्रीबन करन लाएगे, अब जो वो सुके टेहनी बटके वर्क से, मैं जर्नामरत डाला था टेहनी में, एक पेड़ बन गया पूरा, और वो पेड़ आज भी विदमान है, शस्सो वर्स होगे उसने, वो पेड़ आज भी विदमान है, और वहाँ पर कवीर पंथ के ये प्रमप्रागत महंतों का वहाँ एक आशरम बना हुआ है, जो इन यादगारों को सभाले हुए है, उसको हम देखकर आए थे, स्वेम आखों देखकर आए हैं, एक बार गए थे हम देखने के लिए, उसमें मंगलेश्वर गाउं से, नोका में बैठकर जाना पड़ता है, सा पहले ये वर्ट वरक्स इस पूरे अक्सेतर में फैला हुआ था, यानि बढ़की एक ऐसी विस्ता होती है, एक बढ़ने आगे बढ़न की जगे मिल जाओ, वो उपर से इसकी दाड़ इसी आती है नीचे जड़ें, और जमीन में गुष जाती हैं, और कुछी देर में वो प लेकिन अब उसको काठ पीठ के दोबारा वहां खेती करने लगे और वो थोड़ी सीमा में रह रहा है, दो एकड़ जमीन में, मतलब वो लगवग टोटल तो चार एकड़ में गया है, यानि दो एकड़ ऐसे बढ़ गया है, सेंटर सीम नो दो एकड़ दो, दो एकड़ तो ऐसे चार पांच एकड़ में, अब भी वो विदमान है, सेस बचा हुआ, बड़ी बड़ी दाड़ी उसका नीचे गड़ी बड़े बड़े पेड़ हो गया, ऐसे ऐसे, तो वहां वह महंत है, उनसे भी पूछा, वहां के गाओं नगरवालों से भी पूछा, तो उन्होंने यही बताया कि यह कबीर परमात्मा जी जीवा दत्ता नाम के दो भाई ब्रहमन भाई रहते थे, उनको ग्यान जिया था, उन्होंने एक सर्त रखी थी, उस कारण से यह, वह सुक्के वरक्स की तैनी यह पेड रूप दाड़न करगी, आज भी वे परमान वहां भी दुमान ह कर दो